लोगसभा चुना में मेरिट की मांग ही की थी मगर ये मांग सुनी गई होती तो आज जो रिजर्ट आए है इससे अच्छे रिजर्ट आते थे अगर विधासभा में मेरिट की आधार पर निन्ने दिया गया तो वर्तमान सरकार का सुप्रा साफ हो जाएगा ऐसा कॉंग्रेस प्रदिशाद देख्ष नाना पटली द्वारा पट्रकारों से सब्वास साथ भी कहा क्या है इस तरह से लोगसभा में हमने मेरिट के आधार पर मांग की थी वो सुनी नहीं गई थी अगर सुनी जाती तो आज जो रिजल्ट है उससे भी अच्छा प्रदर्शन अपने को देखने मिलता है यह आज भी हमारा दावा है इसलिए विदान सभा के चुनाओं में भी मेरिट के आधार पर किसको ज़्यादा किसको कम यह होना नहीं चाहिए मेरिट के आधार पर अगर होता है तो मुझे मैं बताता हूँ अभी से दावे से बोलता हूँ कि महराज की सरकार सुपड़ा साप हो जाएगी यह स्तितिया आज है और इसलिए हम हमारे सहियों की दलों से भी बिंती करेंगे जब हमारी मिटिंग होगी उसमें भी हम बिंती क करेंगे कि मेरिट के आधार पर एक उटा किसका जादा एक उटा एक इस बारे में चर्चा ना हो यह हमारी मांग रहे है